Franz Kafka एक ऐसा लिटरेरी फिगर जिसको पहली नज़र में देखोगे तो लगेगा भाई यार ये कितना कंप्लेनिंग है, कितनी शिकायतें करता है, इसको नहीं पढ़ना यार, बड़ी बड़ी बेकार लाइफ है, बड़ी सफरिंग से बड़ी लाइफ है, बड़ी मिजरेबल लाइफ है। लेकिन जब उसको आगे पढ़ना शुरू करोगे, उसके अंदर डेप्थ में घुसोगे तो ये समझ में आएगा कि भैया सबकी ज़िंदगी ऐसी ही है। आज एक महान लेखक के बारे में बात करते हैं जिन्होंने ज़्यादा फेम ज़्यादा फेम देखा नहीं था अपनी जीते जी, बट मरने के बाद, अपनी मृत्यु के बाद जो हैं सबको पता है वो क्या हैं, जो उन्होंने काम किया है। ये जो लेक्चर होने वाला है इसके अंदर मैं ये नहीं बतलाने वाला कि उनकी किताबों में क्या लिखा हुआ है, उन्होंने उनकी किताबों में पर से है क्या क्या, बट इस लेक्चर में हम लोग उनकी लाइफ के बारे में थोड़ा सा जानेंगे, लाइफ में भी बहुत डेप्थ में नहीं घुसेंगे, उनके कुछ कोट्स डिसाइफर करने की कोशिश करेंगे, उसके बाद हम उनकी फिलॉसफी पे आएंगे। सबसे पहले तो क्या है कि तुम्हें किसी भी इंसान को समझने के लिए सबसे ज़रूरी क्या चाहिए होता है, वो चाहिए होता है उसकी ज़िंदगी के बारे में समझो। कोई भी इंसान है उसकी ज़िंदगी में क्या-क्या चीज़ें हुई हैं पहले वो समझना होता है। उसके बाद अगर उसने कोई कोट्स लिखे हैं, उसने अपनी कोई राइटिंग्स लिखी है, उसको समझना होता है। उससे तुमको एक बेसिक ओवरव्यू पता लग जाएगा कि वो बंदा क्या है, उसकी साइकोलॉजी कैसे काम करती है, उसकी फिलॉसफीज क्या है, उसकी आइडियोलॉजीज, उसके सेट ऑफ आइडियाज़ क्या है। उसके बाद बाद में एंड में आते आते हम उसकी फिलॉसफीज या साइकोलॉजी, जो भी फिलॉसफीज हैं इन इन पर्टिकुलर, उसके बारे में हम बात करते हुए चलेंगे। मैं यहाँ पे देखूंगा क्योंकि लैपटॉप पे मैंने जो नोट्स बनाए हुए हैं, deciphering method of lecture delivery, शुरुआत करते हैं। अब काफ्का जो थे अट्ठारह सौ तिरासी, एटीन एटी थ्री, अगर 83 को तिरासी बोलते हैं शायद, 1883 में पैदा हुआ, जन्म हुए, जन्म हुआ उनका। और काफ्का जो थे एक ऐसे घर में पैदा हुए जिसमें जो अथॉरिटेटिव फिगर था, फादर फिगर था, जो उनका जो फादर थे उनके स्ट्रॉन्ग, लंबे चौड़े हट्टे कट्टे पहलवान टाइप आदमी, और बड़े हम्बल बिगिनिंग से शुरुआत हुई थी उनके पिताजी की, पिताश्री की, और बड़ी मेहनत करके, मुशक्क़त करके, बड़ी जद्दोजहद से ऊपर तक वो पहुंचे। एक बिजनेस शुरू किया, अपने लिए कमाना शुरू किया, बच्चा पैदा हुआ, खुशी कि भाई लड़, घर में लड़का हुआ है, लड़का हुआ है, मेरे जैसा बनेगा लड़का, अथॉरिटेटिव फिगर जो हर बाप चाहता है। अब यहाँ पे क्या है, थोड़ा सा कुछ लोगों के, क्योंकि मेरे पे भी हुए हुआ, बहुत लोगों के जलों पे नमक छिड़कने वाला है भैया, छिड़क क्या रगड़ने वाला है नमक। क्यों? क्योंकि हमारे बहुत लोगों के, मैं सबको नहीं कहूँगा, लेकिन मैं ये भी नहीं चाहता कि तुम उसको बहुत दिल पे लो, बट सबके कुछ कुछ लोगों के फादर्स ऐसे रहे हैं जो कि बहुत अथॉरिटेटिव रहे हैं, जिन्होंने अपनी चलाई है। कभी कभार लगता था पिताजी हमारी भी सुनिए। तो यही Franz Kafka के पिताश्री रहे हैं, काफ़ी अथॉरिटेटिव। और Franz Kafka पैदा हुए भैया बड़े फ्रेल से, बड़े कमज़ोर से, बड़े शैबी सा उनका लुक। ये अंग्रेजी वर्ड्स हैं, ये सब याद रखो, ज़रूरत पड़ेगी। शैबी मतलब ऐसा झल्ला टाइप आदमी और फ्रेल, कमज़ोर एकदम, और पढ़ाई में रुचि रखने वाले, है ना, अपनी पसंद की पढ़ाई में रुचि रखने वाले। फादर चाहते थे कि भाई मेरे हिसाब से चले ये। तो काफ़ी इन लोगों के बीच में अनबन चलती थी। अनबन एक ही तरफ से, पिताश्री की तरफ से आती थी, ये बेचारे कुछ कर नहीं पाते थे, बड़ी इनकी दिक्कत। तो यहाँ से अथॉरिटी, अथॉरिटेरियन रूल इन्होंने, अथॉरिटेटिव रूल इन्होंने देख लिया कहीं ना कहीं कि एक इंसान, एक, एक सब, एक ऐसी एंटिटी है जो मेरे ऊपर अथॉरिटी लाती है। यहीं से ये कमजोर, कमजोरी की तरफ जाने लग गए, है ना। अब क्या था, ये बहुत कुछ अपने पसंद का करना चाहते थे, बट इनके पिताजी नहीं करना चाहते थे। सोसाइटी में इज्जत होती है और दस लोगों में बैठूंगा तो नाम होगा कि भाई देखो इसका बेटा काफ्का है, ये ये काम कर रहा है। तो ये पढ़ना चाहते थे भैया केमिस्ट्री, <clears throat> यूनिवर्सिटी में केमिस्ट्री पढ़ना चाहते थे। दो हफ्ते की क्लासेस इन्होंने ली। बाप ने वही अपनी चलाई दादागिरी और बोला नहीं भाई तू लॉ कर, क्योंकि लॉ कर, लॉ में इज्जत होती है, जो कि आज की सोसाइटी में है। मेडिकल करो, इंजीनियरिंग करो, लॉ करो, है ना, इज्जत है तुम्हारी, दस दिन दस लोग वाहवाही करेंगे, तो लॉ करना जरूरी है। छुड़वा दिया, प्रेशर में डाल के इनके ऊपर छुड़वा दिया। अब इन्होंने क्या किया कि भैया इतना प्रेशर इनके ऊपर आया, इतना प्रेशर आया कि ये परेशान हो गए, मैं गुफा में घुसूं तो किस गुफा में घुसूं भैया, कौन सी ऐसी गुफा है जहां मेरे को सेंस ऑफ रिजॉर्ट मिलेगा। जैसे एक पार्टी है, समझ लो तुम पार्टी में गए, बचपन में मेरे साथ होता था तो मैं बता सकता हूँ। पार्टी में गए, पार्टी में क्या होता है, पार्टी में घुसते साथ ही कोई लोग ही लोग हैं, कोई हंस रहा है, कोई चिल्ला रहा है, कोई अथॉरिटी देना चाह रहा है, कोई उल्टियां मार रहा है इधर उधर, कोई बच्चा कुछ कर रहा है, कोई एक दूसरे को बुली कर रहा है। पार्टी में गए, तुम्हें लग रहा है मैं कहाँ छुपूं, हर जगह तो लोग हैं, कहाँ छुपूं कहाँ छुपूं। फिर तुमको मिलता है टॉयलेट, तुम टॉयलेट में जाके पाँच मिनट के लिए अपने को बंद करके बैठ जाते हो कमोड की सीट पे, भैया शांति। ऐसे कुछ Franz Kafka के साथ हो रहा था। काफ्का बोल रहे थे कहाँ जाएं भैया, काफ्का बाबा परेशान, कहाँ जाएं, किधर जाएं, किधर अपना सेंस ऑफ रिजॉर्ट ढूंढे। और उनको वो सेंस ऑफ रिजॉर्ट किसमें मिला? सबसे इंपॉर्टेंट चीज बहुत लेखकों के लिए ये इंपॉर्टेंट रहा है, विच इज राइटिंग। उन्होंने राइटिंग में अपना रिजॉर्ट ढूंढा। बहुत ज्यादा राइटिंग में मौन हो गए थे। वो चाहते थे कि भाई मेरे को टाइम मिले किसी ना किसी तरह राइटिंग करने का। अपने पिताजी से दूर रहना चाहते थे, क्योंकि उसके पिताजी उनको बुली करते थे बुरी तरीके से। पिताजी से जितना दूर हो। तो एक कंपनी में उन्होंने इनरोल किया, इटालियन इंश्योरेंस कंपनी कोई थी, उसमें था कि भैया ये प्रॉमिस किया गया था कि उनको पराग, क्योंकि इसमें पराग में पैदा हुए थे, प्राग, प्राग जो भी बोला जाता है, चेक रिपब्लिक, तो वहाँ पे पैदा हुए थे और उधर पैदा होने के बाद ये चाहते, हमेशा चाहते थे कि भाई मैं भागूं, अपने पिताजी के जंगल से भागूं। तो उन्होंने इटालियन इंश्योरेंस कंपनी में ले लिया दाखिला। भाई वहाँ पे तो उनको जो है ट्रांसफ़र ही नहीं कर रहे, बड़ी मुश्किल से भाई ट्रांसफ़र ही नहीं हो रहा, ट्रांसफ़र ही नहीं हो रहा, यहीं पे रहना पड़ रहा है मेरे को अपने बाप के आसपास छोड़ के। उन्होंने दूसरी कंपनी में ले लिया कि भाई वहाँ जाऊँगा, वहाँ भी वही हालत हो, वहाँ तो इतनी बुरी हालत हो गई कि अपने पिताजी के घर पे इनको रहना पड़ गया। एक और कोई वर्कर्स एक्सीडेंट इंश्योरेंस कुछ कंपनी में काम कर रहे थे, तो इंश्योरेंस का कुछ होगा, जो इंश्योरेंस वाले अगर देख रहे होंगे जानते होंगे। बहरहाल अब और परेशानी, लेकिन एक चीज़ अच्छी थी इटालियन वाले में इनको वक्त नहीं मिल रहा था लिखने के लिए। यहाँ इनका मिड नाइट मिड डे पे शिफ्ट खत्म हो जाता, अपना सो सो आके अपना मस्त ये लिखना शुरू करते थे। ठीक है भैया, अब ये, ये सब यूनिवर्सिटी तो उन्होंने ग्रेजुएट कर ली 1906 में, नौकरी वोकरी करी। और इसी बीच इन्होंने क्या किया, बिना अपने पिताजी को बताए एक लिटरेरी सोसाइटी में, लिटरेरी क्लब में पार्टिसिपेट कर लिया। नहीं, क्लब्स बने होते हैं जैसे एरोनॉटिकल का अपने स्कूलों में भी, कॉलेजों में भी होते थे, एरोनॉटिक्स क्लब, ये क्लब, वो क्लब। तो इन्होंने कॉलेज के ग्रेजुएशन के बाद उसमें इन्होंने पार्टिसिपेशन ले लिया। ठीक है भैया, पार्टिसिपेशन ले लिया। वहाँ ये एक बंदे से मिले जिनका नाम था मैक्स ब्रॉड। मैक्स ब्रॉड से इनकी मुलाकात हुई। भाई मैक्स ब्रॉड इंटेलिजेंट फिगर, लंबा चौड़ा, अच्छा अट्टा खट्टा, गुड लुकिंग, जो Franz Kafka बनना चाहते थे, उनका पिताजी उनसे एक्सपेक्ट करते थे, वो मैक्स ब्रॉड थे। लेकिन फिर भी दोनों की काफ़ी अच्छी दोस्ती रही, है ना। Franz Kafka के रिलेशनशिप, रिलेशनशिप्स बड़े फेल्ड रहे, क्योंकि एक तरफ वो चाहते थे कि मुझे मेरे तरफ कोई ध्यान दे, है ना, कि मेरे, मेरा कोई पार्टनर है, लेकिन एक तरफ वो सेक्लूजन चाहते थे कि अलग से बैठ के, अकेले बैठ के मैं अपने आप में, अपनी कंपनी में लिख सकूं, जो कि हर लेखक चाहता है। A home, humble abode where he could, humble abode मतलब एक छोटा मोटा अपना एक किनारा जिस पे वो लिख सके। अब फेल्ड रिलेशनशिप्स रहे तो, अ, इसका मतलब ये रहा कि भाई रिलेशनशिप में आते तोड़ देते, रिलेशनशिप में आते तोड़ देते, ऐसे करते करते दो तीन लड़कियों के साथ इनका ये चला। बाद में इनको रियलाइज़ हुआ भाई मेरे लिए रिलेशनशिप है नहीं, तो ये जो है, अ, बहुत ज़्यादा एक, एक बीच में इनका एक ऐसा फेज आया था जिसमें सेक्स एडिक्ट भी बन गए थे। तो ब्रॉथल वगैरह में काफ़ी आन जान जो रहता है ब्रॉथल वगैरह में, तो प्रोस्टिट्यूशन में काफ़ी ज़्यादा ये, ये सब होने के बाद फिर क्या हुआ, एंड में आते आते इन्होंने एक बार हिम्मत करके इनको ये रियलाइज़ हुआ कि ये सब मेरी हालत मेरे पिताजी की वजह से हुई है, अगर मेरे पिताजी मेरे को समझते तो ऐसा कभी ना हुआ होता। उन्होंने अपना एक लेटर लिखा, 45-50 पेज का लेटर इन्होंने छाप डाला भाई साहब, पूरा एकदम लिखे जाएं लिखे जाएं लिखल जा लिखल जा भाई साहब, लिख लिख के एकदम उन्होंने बोला अपनी माताश्री को दिया कि ये जरा पिता की हिम्मत तो अभी भी नहीं है, ठीक है, इस उम्र में भी हिम्मत नहीं जरा पिताजी को, माता जी ने खुद इतना डरती थी, माँ तो कभी प्रोटेक्ट कर ही नहीं पाई अपने लड़के को, तो माँ के बारे में ज़्यादा डिस्क्रिप्शन उसमें इन्होंने दिया नहीं है अपनी लाइफ में, क्योंकि माँ को इन्होंने साइडलाइन रखा कि माँ तो पैदा कर दिया, प्रोटेक्ट तो कभी कर नहीं पाए। तो दूसरे दिन वो दो तीन दिन बाद या जब भी माँ ने वापस वो लेटर उनको दे दिया काफका को, भैया तुम ही दो, और ना ही दो तो अच्छा, वैसे ही तुमसे बहुत ज़्यादा चिढ़ते हैं और चिढ़ना शुरू कर देंगे। तो ये थी काफका की कहानी, है ना। 1924 में उनका देहांत हो गया, बड़ी मिजरेबल लाइफ जीते हुए, ट्यूबरकुलोसिस हो गया था उस टाइम पे। ट्यूबरकुलोसिस मतलब डेथ सेंटेंस अपने में ही एक होती थी, मतलब तो अब ख़त्म है, फिर तो बचना मुश्किल है। जैसे कोविड अभी था वैसी ट्यूबरकुलोसिस उस टाइम पे, कैंसर जित लेवल का बीमारी थी। हो गया भाई, चल बसे Franz Kafka. और लेकिन एक चीज़ छोड़ गए हमारे लिए, suffering is common for everybody, जिसको हम आगे समझते हैं। अब क्या है, इनके कुछ कोट्स हम पढ़ेंगे, जो कि मैंने कहा कि साइकोलॉजी, फिलोसोफर की philosophy समझने के लिए उसकी साइकोलॉजी समझना पहले बहुत ज़रूरी है। लाइफ हमने समझ ली, लाइफ में बहुत दिक्कतें रही, ठीक है। अच्छा, लाइफ में एक और चीज़, इन्होंने अपना मैक्स ब्रॉड जो उनके दोस्त थे उनको इन्होंने बोला था कि भैया देखो ऐसा है, ये मेरी जो लिखी हुई चीज़ें नॉवेल्स वगैरह, इन्होंने एक दो कुछ शॉर्ट स्टोरीज पब्लिश करी थी, ज़्यादा इनको मिला नहीं। तो जैसे कुछ बड़ी अच्छी नॉवेल्स अमेरिका हो गई, उसके बाद तुम्हारी metamorphosis हो गई, ये सब हो गया, तो ये सब और दो तीन नॉवेल्स हैं वो काफ़ी अच्छी, जो भी दिमाग में है बोल दिया मैंने। तो ये सब जो है, द ट्रायल भी है शायद, आ, ये सब जो है, कभी कभार ना मैं नाम ऊपर नीचे कर देता हूँ क्योंकि हो जाती है मेमोरी, तो चेक कर लेना। तो इसके बाद इन्होंने क्या किया कि मैक्स ब्रॉड को दे दिया कि भाई ये सब जो है जला दो, जला देना, इसको रिलीज़ मत करना, जला देना मैक्स ब्रॉड, क्योंकि कहीं ना कहीं इनको पता था कि भाई मैक्स ब्रॉड है, मेरी बात तो सुनता नहीं वैसे भी, तो रिलीज़ कर ही दे तो अच्छा है। तो मैक्स ब्रॉड ने इसको पोस्टमनसली, मतलब मरने के बाद, अगर प्रोनाउंसिएशन हमने सही बोली हो, पोस्टमसली, पोस्टमनसली जो भी है उसको पब्लिश कर दिया, राइटिंग्स को कंपाइल करके अपना लिटरेरी सोसाइटी क्लब का जो कनेक्शन से नेटवर्किंग जोड़ के रिलीज़ कर दिया। और पाँच छः साल बाद, दस डिकेड, एक डिकेड बाद काफका का राइज शुरू हो गया, क्योंकि <clears throat> हिटलर आ गए, हिटलर बाबा आ गए, हिटलर बाबा ने सबकी बजानी शुरू कर दी और बहुत गंदगी करनी शुरू कर दी। तो तुम ये समझ लो कि एंटी सेमेटिक जो तुम्हारा रेवोल्यूशन शुरू हो गया जर्मनी में, तो बहुत लोग उससे रिलेट कर पाए। तो बहरहाल ये थी चीज़। अब आते हैं इनके कुछ कोट्स के ऊपर, ठीक है। इनका एक कोट है जो ये दो तीन मेरे को अच्छे कोट्स लगे तो मैंने इसको यहाँ पे लिखा, जो क्योंकि ये लेक्चर मेरा है भाई, मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ तो बेहतरी के लिए। अभी तक अगर लेक्चर अच्छा लग रहा है तो नीचे एक अंगूठा और एक खूबसूरत सा अगर कमेंट आप छोड़ पाए, अच्छा है, वो एक्सटेंसिव एक्सटर्नल मोटिवेशन मिलती है, है ना। सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लो, सब बोल देंगे आज हम। पहला quote, the first sign of the beginning of understanding is the wish to die. Depth है, समझो। अब इसको मैंने यहाँ पे इंग्लिश में लिखा है, फिर मैं तुमको समझाने की कोशिश करूंगा। <clears throat> Once you understand that the world is not rainbows and sunshine, you wish to die. You just make a wish, but do not tend to die since it would be the victory of the absurd. अब इसमें हम पढ़ेंगे एब्सर्ड क्या है, एब्सर्डिज्म पे उन्होंने क्या बात करी है। लेकिन जब तुमको एक बार समझ में आता है कि ये दुनिया रेनबोज एंड सनशाइन्स नहीं है, बचपन में क्या होता है, बचपन में हम क्यों खुश रहते हैं हमेशा, है ना, देखा होगा हमेशा हर चीज़ में हम ऑप्टिमिस्टिक रहते हैं, हर चीज़ में हम पॉजिटिव रहते हैं। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हम पॉजिटिव आउटकम ही ढूंढते हैं हर चीज़ का, क्योंकि हमको ये एक्सपेक्टेशन होती है कि सब अच्छा निकलेगा। बट वक्त के साथ साथ तुमको एक्सपीरियंस के साथ साथ ये पता लगता है भाई सब कुछ अच्छा नहीं होता, खराब भी होती है बहुत चीज़ें, नेगेटिव एस्पेक्ट भी होते हैं बहुत चीज़ों के, फिर तुम उसको नेगेटिवली देखना शुरू कर देते हो। फिर तुम बड़े होते होते तुम्हारे अंदर टेंशन बिल्डअप होने लग जाती है, जो कि Franz Kafka के अंदर होने लगे, एंग्जाइटी बिल्डअप होने लग जाती है। उनको सीरियस एंग्जाइटी डिसऑर्डर हो गया, जिसकी वजह से वो एक्सट्रीम इंट्रोवर्ट भी बन गए। इतने इंट्रोवर्ट बन गए कि जो उन्होंने अपनी गर्लफ्रेंड बनाई थी, पहली गर्लफ्रेंड, उनसे जो फियांसे, बाद में फियांसे भी बनने वाली थी उनकी, मिले नहीं थे वो कितने सालों तक। वो बर्लिन में रहती थी, यहीं पे अपने पराग में रहते थे, तो मिलना नहीं, मिलने मिलते ही नहीं थे कि भाई शादी के दिन ही मिलूंगा, मतलब ऐसा। तो इन्होंने लिखा भी एंग्जाइटी के ऊपर, एंग्जाइटी कीर्केगार्ड हो गए, सोरेन कीर्केगार्ड हो गए, थोड़ा सा शोपेनहावर हो गए, तो ये हो गए Franz Kafka, इन्होंने एंग्जाइटी के ऊपर काफ़ी लिखा है, तभी लोग इनसे रिलेट करते हैं। ऐसे लोग जो बीमारियों के ऊपर लिखते हैं और कॉमन एलनेसेस के ऊपर लिखते हैं, एलिमेंट्स के ऊपर लिखते हैं, उसके ऊपर लोग अपना दिल कुर्बान करते हैं। मॉडर्न एरा में अगर तुम देख लो तो बॉब मार्ले भी ऐसे पॉजिटिव लिखते थे और लोगों के दिल को छू जाते थे। ये हो गए, ऐसे एक, एक हो गया, जैसे बहुत ही मॉडर्न में तुम्हारी आ गई बिली आइलिश। बिली आइलिश को इतना क्यों फॉलो करते हैं, एक सिंगर है इसलिए फॉलो करते हैं क्योंकि भाई आ, वो दिल से लिखती है वो बंदी। मैं बिली आइलिश के गाने नहीं सुनता, इन जनरल ये बता रहा हूँ क्योंकि मैं जब रिसर्च कर रहा था उसमें मेरे को ये चीज़ बाहर निकल के आई कि, और हाँ रिसर्च से मेरे को याद आया, हमेशा रेडिट के थ्रेड्स फॉलो किया करो यार, रेडिट्स एंड फेसबुक ग्रुप्स, काफ़ी तगड़ी इन्फॉर्मेशन मिलती है लोगों के बारे में, पढ़ा करो, वहाँ टाइम बिताया करो। तो बिली आइलिश बीमारियों के, क्योंकि वो भी खुद भी शायद टिक वगैरह से गुजरती है, बीमारी से गुजरती है, तो बीमारियों के बारे में लिखती है वो, dark side of human psychology के बारे में लिखती है, तो लोग उसको फॉलो करते हैं, रिलेट कर पाते हैं। तब तुम्हें पता लगेगा भाई this world is not rainbows and sunshine, तब तुम्हें रियलाइज होगा कि तुम मरना चाहते हो, लेकिन तुम एक विश करते हो मरने की। इसमें लिखा है ना, understanding is the wish to die, the first sign of the beginning of understanding is the wish. तुम अंडरस्टैंड करना शुरू करते हो, समझ समझना शुरू करते हो इस दुनिया को, तो तुम्हारी एक अंदर से इच्छा निकलती है भाई काश काश मौत आ जाए। लेकिन तुम मरते नहीं हो, क्योंकि मरना मतलब is the victory of the absurd. अब हम आगे बात करेंगे एब्सर्ड क्या है, इस लेक्चर में बने रहना, एब्सर्ड जानना जरूरी है क्योंकि यहाँ पे अल्बर्ट कामू और इनका मिलन होगा कहीं ना कहीं। एब्सर्ड कि भाई जीत हो जाएगी, तुम मर जाओगे, तुमने हार गए ना तुम, ये ये जो ये रेस थी ये हार गए तुम, ये रेस का मतलब ही है जी के तुमको कुछ ना कुछ मीनिंग देना, तुम हार गए।
अब इनके लिए <clears throat> इनके पिताजी भी जो है ना एक एब्जर्ड थे। एब्जर्ड का नटशेल में बता देता हूँ तुम्हें। वैसे एब्जर्ड मतलब होता है, तुमने कभी अपने आप को ब्रश करते हुए समझा होगा कि यार ये मैं ब्रश करके क्या कर रहा हूँ, स्कूल जा रहा हूँ, क्यों जा रहा हूँ, एजुकेशन के लिए क्यों एजुकेशन, क्योंकि अगर बच्चे होंगे कल को बच्चों को खिलाना पिलाना है, अपनी वाइफ को खिलाना पिलाना है, क्यों भाई वो खुद का ध्यान खुद से नहीं रख सकते, क्यों बच्चे ही क्यों करने, क्या है ये, किस लिए, किधर, किसके लिए कर रहा हूं मैं ये, मंदिर जा रहे हैं किसके लिए, मस्जिद जा रहे हैं किसके लिए, चर्च जा रहे हैं किसके लिए, गुरुद्वारे जा रहे हैं किसके लिए, मोनास्ट्री जा रहे हैं किसके लिए, क्या है ये, क्यों, क्या गोल है, बड़ा अजीब है, क्यों हूं मैं यहाँ पे, किस लिए हूं मैं यहाँ पे, कब से हूं मैं यहाँ पे, कब तक रहूंगा मैं यहाँ पे, मेरा फिजिकल बॉडी रहेगा यहाँ पे या मेरी आत्मा आत्मन रहेगी यहाँ पे, आत्मा होती भी है, होती भी है तो क्यों होती है, कब तक रहेगी, एब्जर्ड, अजीब है, सोच के देखो, दिमाग फटके चार हिस्सों में, चौंसठ हिस्सों में, चौंसठ टुकड़ों में बढ़ जाएगा, वो ये एब्जर्ड, अजीब है, कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है इस चीज़ की, बट है। रोड के ऊपर गाड़ियां चल रही है, गोल है, गोला है अर्थ, उसके ऊपर रोड्स बनी हुई है, गाड़ियां चल रही हैं उसके ऊपर, इधर से उधर रोड्स बना दिए कनेक्ट करने के लिए, क्यों? ए टू बी जाने के लिए क्यों जाना है ए टू बी, ऑफिस जाना है क्यों जाना है ऑफिस, दोस्त से मिलने जाना है, दोस्त से क्यों मिलना है, दोस्ती करनी क्यों है, अजीब सवाल, एब्जर्ड। ऐसे ही अपने पिताजी को एब्जर्ड देखते थे। एक बार एक कहानी है जो जिस जिसने इनको बहुत ज़्यादा स्कार कर दिया, छोटी सी, क्योंकि इसमें ऑब्वियसली philosophy में शॉर्ट स्टोरीज बहुत रहेगी इनकी, क्योंकि एक लिटरेरी राइटर थे, बहुत ज़्यादा फिलोसफिकल ऐसा डायलेक्टिक या बहुत लॉजिकल वर्क इनका रहा नहीं है, बहुत रैशनल वर्क रहा नहीं है, वेग वर्क रहा है philosophy का। बहरहाल <clears throat> एक रात जगे Franz Kafka, सोते सोते अपने पिताजी से बोला, पिताजी जरा पानी दे देंगे, बीमार होंगे या उठ नहीं पा रहे होंगे, शायद बुखार था कुछ था Franz Kafka को। पिताजी दरवाज़ा पटकते हुए बोलते क्या है बे, खुद से नहीं ले सकता। आए, उसको बिस्तर से उठाया, बालकनी में जाके बाहर से कुंडी बंद कर दी, और ठंड का ठंड का वक्त, बेरहमी वाली ठंड, उस वक्त घबरा गए Franz Kafka, ये क्या मैंने क्या किया, पानी तो मांगा, क्या गलत कर दिया मैंने, मेरे को क्यों ऐसे, मेरे को क्यों खड़ा कर दिया इन्होंने, मेरे पिताजी ने। परेशान Franz Kafka, ऐसा डर बैठा उनके दिल में, ऐसा ट्रॉमा जिसको PTSD, post traumatic stress disorder हो गया उनको, कि हर रात उनको ऐसे अचानक से नींद खुल जाती थी कि भाई अब मेरे पिताजी किसी ना किसी फालतू रीजन की वजह से आएंगे, मेरे को बिस्तर से उठाएंगे, मेरे साथ कुछ करेंगे उल्टा सीधा, मारता था, पीटता था उसका बाप उसको। तो, तो फादर थे एक absurd figure, but still he manage to fight him off and always gathered the courage to present himself to his father. हमेशा खड़े रहे, नहीं मैं अपना करना चाहता हूँ, भले ही कर नहीं पाते थे, लेकिन मैं अपने लिए लड़ूंगा, मैं खुद से खुद की चीज़ करूंगा। और उसी में उन्होंने जो है एक, एक प्राइवेट सेंस में एक, एक, एक उन्होंने लेटर लिखा, भले ही वो दे नहीं पाए, लेकिन उन्होंने अपनी भड़ास कागज़ पे निकाल दी। नहीं बोलते हैं कि कुछ भी चीज़ को लेके इरिटेशन है, कुछ भी चीज़, किसी भी चीज़ को लेके भड़ास है, उसको एक कागज़ पे उतारो, उस कागज़ को जला दो या फ्लश कर दो, तो तुमको हल्का फील हो। अगर है तुम्हें तो ये करके देखना, हल्का फील होता है, जला दो उसको, फेंक दो।
फेंको भी मत, जला दो ना, फेंकोगे तो लगा रहेगा वो मेरे पास कहीं ना कहीं पड़ा है, जला दो उसको। वही उन्होंने लेटर लिखा फादर को देने के लिए कि फाइनली मैं दूंगा, लेकिन ऑब्वियसली वो पढ़ नहीं पाए। पढ़ लेते तो काफ़ी इंटरेस्टिंग होता। अब क्या है, दूसरे कोट पे आते हैं। You do not need to leave your room, remain sitting at your table and listen. Do not even listen, simply wait, be quiet, be still and solitary. The world will freely offer itself to you to be unmasked. It has no choice. It will roll in ecstasy at your feet. अब क्या है, इसको वापस से पढ़ देता हूँ मैं जल्दी से, बहुत हल्के पढ़ा, लेकिन इस चीज़ से आ रहा है कि नहीं फोकस, ठीक है। इसका बेसिक में, बेसिक सेंस में ये मीनिंग है कि भाई दुनिया तुमको अपनी पिटी पार्टी में पार्टिसिपेट करवाना चाहती है, तुमको अपने साथ कीचड़ में लुटवाना चाहती है। दुनिया सुअर है, सुअर तुम्हें कीचड़ में लुटवाएगा। मैं बहुत बार यूज़ करता हूँ ये चीज़, नीचे वाले में भी, नीचे के ज़रथुस्त्र वाले लेक्चर्स में भी यूज़ किया है। तुमको रुलाना चाहती है, वो चाहती है तुम रो, तुमको रोते हुए देखना चाहती है। It wants you to fall prey to its bait. वो एक चारा छोड़ रहे तुम्हारे लिए, और चारी गई ये चारा पकड़ ले भाई, ये गऊ, ये गाय, ये चारा पकड़ ले, है ना। गाय कितनी मासूम होती है, कोई भी कुछ भी खिला देता है, तभी तो बोलते हैं भाई क्यों मत मत फेंको, पॉलिथीन में कर करके चीजें मत फेंको, गाय है खा जाएगी। नहीं, इतनी अकल होती है। बोलते हैं ना लोगों को मजाक बनाने लगे, गऊ हो भाई, एकदम गऊ वाला दिमाग है। क्यों चाहते कि चारा दिया जाए, खा जाओ चारा बिना सोचे। वो तो नहीं सोच रहा, दुनिया नहीं सोच रही कि तुम्हारा नुकसान हो रहा है नहीं हो रहा है। तुम मासूम हो, तुम मासूम हो, मासूम को, मासूम है गाय, मासूम है, एक मासूम को पॉलिथीन वाली सब्जियां दे दी, पॉलिथीन में लपेटी भी, खत्म कहानी। But once you stop doing so, everything starts working in your favour. जब वो गाय अपने लिए स्टैंड लेना शुरू करती है, सब कुछ तुम्हारे लिए काम करने लग जाता है, उस गाय की इज्जत होने लग जाती है। मुझे फ्रेश खाना चाहिए, अच्छा खाना चाहिए, देना है तो ढंग से दो, वरना मत दो। बैठे हो तुम, जो कि इन्होंने बोला हुआ है कि सॉलिटरी में अपने आप में बैठे हो, बैठ के सोच रहे हो, बैठ के दुनिया को देख रहे हो, ऑब्जर्व कर रहे हो थर्ड पर्सन पर्सपेक्टिव से, तो क्या होगा, अपने आप दुनिया तुम्हारे सामने खुल जाएगी, पत्तों की तरह खोल के रख देगी खुद को, ताश के पत्ते फैला दो, खोल के रख देगी। क्यों? क्योंकि वो तुम्हें मनाना चाहती है। ये क्या हो रहा है भाई, नहीं होता। पिकअप, पिकअप 101 जो टेक्निक्स होती हैं, जो अगर तुम्हें मतलब नहीं बोलते, जो पिकअप आर्टिस्ट होते हैं वो बोलते हैं कि इफ यू वांट कि कोई भी लड़की तुमको पसंद करे या कोई भी लड़का तुम्हें पसंद करे, स्टार्ट इग्नोरिंग देम। उस कॉलेज की, उस स्कूल की सबसे खूबसूरत लड़की, भाई साहब क्या करना चाहिए, सब लड़के भाव दे रहे हैं उसको, लेकिन तुम्हें क्या करना है, तुम्हें भाव ही नहीं देना है, फर्क ही नहीं पड़ता यार, है तो है, क्या है, सब और भी है खूबसूरत, ये अकेली थोड़ी है। क्या होगा, क्या होगा, वो बोलेंगे यार सब मेरे पे ध्यान देते हैं, ये क्यों नहीं ध्यान दे रहा।
ऐसी मुझमें क्या कमी है कि ये मेरे को नहीं नोटिस कर रहा। साइकोलॉजी समझ रहे हो, करके देखना, क्या पता अगर तुम्हारी, तुमको अपनी रोमांटिक लाइफ बेटर करनी है तो क्या पता। ठीक है, तो ये है the world will roll with ecstasy. Ecstasy में एकदम ultimate form of happiness, excitement, happiness plus excitement कर दो उसको एक्सटेसी बोलते हैं, तुम्हारे पास आ जाएगी। लास्ट कोट इनका, तीसरा कोट एक और, उसके बाद हम इनकी, अ, एक और दो तीन चीज़ों पे जाएंगे, फिलोसफीज पे जाएंगे। I have the true feeling of myself only when unbearably unhappy. ठीक है, इसका मतलब समझाते हैं। Since Kafka used to write his thoughts down, which gave him a raw and pure form of his situation, he blessed the true feelings he felt then. अब क्या था कि जब वो परेशान होते थे तो काफ्का क्या करते थे, काफ्का राइटिंग लिखते थे, कोई भी चीज लिखना, लिखना शुरू कर देते थे, है ना। तो काफ्का क्या क्या था, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज थी कि भाई वो क्या करते थे अपनी ये जो इनमें लिखा ही bless the true feelings he felt then, जब वो लिखना शुरू करते थे उन फीलिंग्स को वो ब्लेस करना शुरू करते थे कि भाई ये है जो फीलिंग्स है, ये इंपॉर्टेंट फीलिंग्स हैं, ये मेरे लिए ये फीलिंग्स हैं जो मेरे को अपनी मिजरी से, मेरी एंग्जाइटी से दूर हटके, दूर हटाती हैं। ठीक है, अब जब वो लिखते थे, तब लिखना शुरू करते थे तो उनको अपनी सिचुएशन का एक रॉ फॉर्मेट मिलता था, क्योंकि जब तुम अपनी ज़िंदगी में, अपनी दुनिया में बिजी होते हो तो तुम्हें क्या मिलता है, कुछ नहीं, समझ में नहीं आता, बहुत केओस हो रहा होता है, हर तरफ शोर हो रहा होता है। लेकिन जब उस शोर को तुम शांत करते हो तब तुम्हें रियलाइज, लिखना शुरू करते हो शोर को, तब तुम्हें लगता है अच्छा ये मेरा रॉ एंड ट्रू फॉर्म है। उसमें तुम्हें एक सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन मिलता है। खुशी नहीं, खुशी is very different, happiness is very different, sense of satisfaction मिलता है। अब क्या है <clears throat> इससे और ये, ये कहना चाह रहे थे कि happiness is a mask that people tend to use to hide their true feelings. Happiness सबको पता है मास्क की तरह है, भाई कैसे हो, रोड पे चलते हो, या क्या हाल चाल चल रहे हैं भाई, ठीक है अच्छा चल रहा है, भले ही डाइवोर्स होने पे पड़ा है तुम्हारा, भले ही फेल होने पे पड़े हो, भले ही टीचर तुम्हारे पीछे पड़ा है, तुमको हरास कर रहा है, लेकिन तुम हाँ भाई अच्छा है, बहुत सही चल रहा है। Mask to hide the true feeling, अपने ट्रू फीलिंग को हाइड करता है। Once that mask fades away, there remains a raw and true feeling of suffering being present always. जैसे ही वो मास्क हट जाता है तो मैं रियलाइज होता है भाई there is suffering present always, जो कि काफ्का की लाइफ थी, सफरिंग से शुरू हुई, सफरिंग पे एंड हुई, उनकी हर कहानी में यही था। वो ऐसे राइटर थे जिनकी सब, जिनकी कहानियों में उनका जो प्रोटैगनिस्ट था, जो उनका ही मेन हीरो था, वो सफरिंग से उसकी जिंदगी शुरू होती थी और सफरिंग पे ही एंड होती थी। वो बदतर, बद से बदतर होती चली जाती थी। बोल नहीं बोलते कि कुएं से निकले खाई में गिरे, वो वाली सिचुएशन होती थी उनकी प्रोटैगनिस्ट की। अब कुएं से निकल के कुछ स्प्लिट सेकंड के लिए खुशी सी मिलती थी, वापस खाई में। जब वो मास्क हटाओगे तो हैप्पीनेस फेड अवे होगी, तब तुम्हें रियलाइज होगा कि there is suffering always present.
बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो यहाँ पे काफका कह गए, सफरिंग इज ऑलवेज सफरिंग को नॉर्मलाइज कर गए वो। ये सबके साथ सफरिंग होती है, तुम ये मत समझो कि तुम स्पेशल हो या मैं स्पेशल हूँ, मेरे साथ ही सफरिंग चल रही थी, मुझे लोग हेट करते, सफरिंग सबके साथ होती है, आज नहीं तो कल रहेगी ही रहेगी सफरिंग। तुम देखो ना, काम कभी काम खत्म होता है यार, कल अगले हफ्ते काम निपटा देंगे, कभी काम निपटते नहीं है, चाहे वो कोई भी काम हो, बैंक का काम हो, उसके ऊपर भी अभी आगे बात करेंगे, एडमिनिस्ट्रेशन से और ब्यूरो ब्यूरोक्रेसी से कितना चिढ़ते थे, कोई भी काम हो कभी खत्म नहीं होने वाले, तो एक्सेप्ट कर लो, काम तो करना है, उन्हीं कामों के बीच अपनी जो चंद तुम मोमेंट्स बिताते हो उसी में तुम्हें खुशी ढूंढनी है, वही है हैप्पीनेस। अब ये अपने मरने के बाद इन्होंने जो काम किया उसमें इतने ज़्यादा समझ लो फेमस हो गए थे ये कि लिटरेरी राइटर्स ने और इन जनरल इनका एक इनके नाम पे एक टर्म पड़ गया जिसका नाम था काफकाएस्क, है ना, काफकाएस्क नाम ही पड़ गया। और काफकाएस्क क्या था, किसी भी अजीब सिचुएशन, नाइटमेयर वाली सिचुएशन को समझाने के लिए था, और वो situation normally bizarre administrative situations को समझाने के लिए था। बहुत ही बिजार, अजीब, बिजार मतलब अजीब, अजीब तरीके की एडमिनिस्ट्रेटिव, मतलब हॉरेंडस जिसको बोल सकते हैं, हॉरेंडस मतलब एकदम ही दिमाग फोड़ देने वाली सिचुएशंस, सरियल मतलब तुम यकीन भी नहीं कर सकते, अजीब है, रियली नहीं, रियलिटी नहीं लग रही, वैसे सिचुएशंस को काफका नाम दिया गया। और ये जो काफका था नाम, ये काफका का जो दुनिया उन्होंने बनाई थी, अपना वर्ल्ड जो इन्होंने बनाया था, जैसे द ट्रायल में या मेटामॉर्फोसिस में अपनी दुनिया थी, है ना। ग्रेगोर सैमसा क्या हुआ उसके साथ, कॉकरोच बन गया, एक दिन वर्मिन बन गया। द ट्रायल में अचानक से पकड़ के उसको भैया इंट्रोगेशन शुरू कर दिया, जेल में डाल दिया, क्यों, कोई रीजन नहीं है, इसी का नाम दिया काफकाएस्क। अब भाई काफका से हम आते हैं काफका की philosophy के ऊपर। थोड़ा सा हम लोग काफका की philosophy को टच करेंगे, जितनी हम कर सकते हैं, जितनी इनकी philosophy है, है ना। तुम्हारे हिसाब से तुमने अगर इनकी किताबें पढ़ी होगी और तुम्हारे लिए और philosophy हो सकती है, जो मुझे समझ में आया वो मैंने यहाँ पे तीन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया इनकी philosophy. पहला है इनकी एग्जिस्टेंशियल philosophy, दूसरी है इनकी ह्यूमन साइकोलॉजी, इनकी जो philosophy ऑफ ह्यूमन साइकोलॉजी, फिर तीसरी इनकी philosophy आती है अथॉरिटेरियन कंट्रोल के ऊपर। तीनों के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहला है एग्जिस्टेंशियल philosophy. पहला था एग्जिस्टेंशियल ड्रेड, ठीक है। एग्जिस्टेंशियल ड्रेड के ऊपर इन्होंने बहुत ज्यादा वार्तालाप किया। एग्जिस्टेंशियल ड्रेड मतलब कि भाई anxiety about the uncertainty of existence, भाई हम यहाँ क्यों हैं अगर हमारा मरने के बाद नहीं हुआ कुछ। अब्राहमिक रिलीजन्स कह रहे हैं कि मरने के बाद तुमको जो है हेल हेवन जन्नत जहन्नम मिलेगा, नहीं हुआ तो तुम कह रहे हो होता है, मैं कह रहा हूँ नहीं होता। अब अरे यार हम तो फ्री फॉलिंग स्टेट में थे, ऊपर से गिर रहे थे, ऊपर से गिर रहे थे, गिर रहे गिर रहे गिर रहे गिर रहे। अब्राहमिक रिलीजन आया, प्लेटफॉर्म मिल गया, चलो हम सेफ हो गए। लेकिन अब तो प्लेटफॉर्म ही नहीं है कोई, कैसे गिरते जा रहे हैं, कहाँ है खाई पता ही नहीं है। एग्जिस्टेंशियल ड्रेड, उसकी वजह से जो एंग्जाइटी आती है वो होता है एग्जिस्टेंशियल ड्रेड, मौत का खौफ, एग्जिस्टेंशियल ड्रेड का एक पार्टिसिपेट, एक, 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 एक पार्ट है। उसके बाद आता है एलियनेशन का concept. What is alienation? Alienation is detachment from identity and the people associated with that identity. एक आइडेंटिटी है तुम्हारी, जो कि मैं बहुत बार बात कर चुका हूँ, is the comparison of yourself with others. वो ये है तो मैं ये नहीं हूँ, मैं ये नहीं हूँ तो वो ये है तो मैं ऐसा हूँ, ये आइडेंटिटी होती है। अब जब तुम अपनी आइडेंटिटी से डिटैच कर पाओगे या कर लोगे तो लोग तुम्हें नहीं पहचान पाएंगे, यार ये तो वो है ही नहीं जिसको मैं जानता था, यार ये तो हमारे साथ टपरी पे मोमोज खाता था बैठ के, अब तो ये मोमोज नहीं खाना चाहता, तो जिम जा रहा है यार। तभी तुम क्यों तुम्हारी दोस्ती टूट जाती जब तुम कुछ अच्छा करना शुरू होते हो करते हो, क्यों? क्योंकि यार जिम जाने लग गया, अभी अपनी बेहतर कर लेगा हालत, यार हमसे फिट हो जाएगा, इसकी आइडेंटिटी चेंज हो गई है, एलिनेट कर दो इसको, अकेला छोड़ दो, कॉन्सेप्ट ऑफ एलियनेशन। ऐसे ही जब तुम धर्म, धर्म जात पात से ऊपर बढ़ जाओगे तो लोग बोलेंगे यार हम तो धर्म, धर्म ये कैसे जी रहे हैं बिना धर्म के, भाई हम फियर में जिए बिना फियर के जिए, हमारे अंदर खौफ ये बिना खौफ के जिए, काटो इसको, एलिनेट कर दो, निकाल दो बाहर, गंदा आदमी निकाल दो, और बहुत कंट्रीज में तो गर्दन ही उड़ा दो <laughs> है ना। फिर आता है इनका एक और एग्जिस्टेंशियल philosophy में, फेलियर इज ब्यूटीफुल। फेल करो, फेलियर इज ब्यूटीफुल, खूबसूरत है फेलियर। फेल करोगे तब समझोगे कि उसकी असली परतें क्या है। फेल करोगे तो क्या ये समझोगे क्या नहीं करना चाहिए, फेलियर इज ब्यूटीफुल। फिर इन्होंने कहा कि भाई लोग हमेशा एक परफेक्ट मोमेंट ढूंढते रहते हैं, जब सब कुछ परफेक्ट होगा तब करेंगे, जिसमें प्रोक्रास्टिनेशन भी आ जाता है। प्रोक्रास्टिनेट करते हो ना, काम नहीं करना है, प्रोडक्टिविटी जा रही है यार, काम नहीं करना है, छोड़ो कल कर लेंगे, परसों कर लेंगे। देर इज, जब सब परफेक्ट होगा, एक जनवरी से करेंगे न्यू ईयर, न्यू ईयर रेजोल्यूशन, एक जनवरी से जिम ज्वाइन करेंगे। भैया अभी वक्त है, कोई परफेक्ट टाइमिंग नहीं है, मौत आ जाएगी, अभी वक्त है, अभी जी लो, अभी इंजॉय कर लो, अपनी कहानी लिखना अभी से शुरू कर लो। जो नेक्स्ट ईयर जैसे शॉर्ट स्टोरी लिखते थे Franz Kafka, पहले बहुत प्रोक्रास्टिनेट करते थे, फिर लगते थे भाई यही मोमेंट है, असली अच्छा मोमेंट कब आएगा, इसी मोमेंट में मैं अपनी कहानी लिख देता हूँ। उसमें ये शॉर्ट स्टोरी लिखते थे, कंप्लीट नहीं कर पाए, वो अलग बात है, बहुत इनकी कहानियाँ इनकम्प्लीट हैं, बट पॉइंट मेरा समझ के हो गया। तो काफ्का कहीं ना कहीं तुम्हें लग रहा होगा भाई लिटरेरी फिगर है, लिटरेचर में क्या मजा आता है, लिटरेचर में तो कुछ है नहीं भाई, सेल्फ हेल्प, सेल्फ डेवलपमेंट, <clears throat> इतने तगड़े लेवल पे सेल्फ डेवलपमेंट। फिर आते हैं ये ह्यूमन साइकोलॉजी के ऊपर। ह्यूमन साइकोलॉजी में, philosophy ऑफ ह्यूमन साइकोलॉजी में ये, ये कह रहे हैं you are the main character of your plot. Plot मतलब तुम्हारी लाइफ, जिंदगी। You have to find a meaning and an explanation of your life in this disoriented world. इन्होंने दुनिया को हमेशा डिस्टोपियन दिखाया है। फार फेस्ट फ्यूचर में एक ऐसी दुनिया अजीब है जिसमें कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या हो रहा है, डिसओरिएंटेड है, सब केओस है, केओटिक है, ये फॉर्म भरो, वो फॉर्म भरो, यहाँ बुला रहा है, वहां बुला रहा है, ये कार्ड बनवाओ, वो कार्ड बनवाओ, अरे भाई पागल हो गए, जिसके ऊपर अभी हम आगे बात करेंगे। तो तुम अपनी ये जो लाइफ है इसमें तुम मेन कैरेक्टर हो, तुम मेरे दोस्त जो या मेरे भाई मेरी बहन जो भी आप देख रहे हैं उस कैमरा के उस तरफ, स्क्रीन के उस तरफ, ये तुम्हारी ज़िंदगी है, तुम्हारी ज़िंदगी का कंट्रोल लेना सीखो। अपना रिमोट कंट्रोल अपने हाथ में लो। इस डिसओरिएंटेड डिस्टोपियन दुनिया के हाथ में मत छोड़ो। अपने माँ, अपने बाप, अपने भाई, अपने बहन, अपने स्पाउस के हाथ में अपना रिमोट मत दे दो। अपने रिश्तेदारों के दोगे तो ऐसे ऐसे बटन बजाए जाएंगे कि सब कुछ खोखला हो जाएगा, आगे पीछे सब कुछ बह जाएगा भाई। वो हमें नहीं चाहिए। You are the main hero, you are the main character of your plot which is your life. One has to confront inner guilt and conflicts. अपने इनर गिल्ट और कॉन्फ्लिक्ट, अपने जो अंदर चल रहा है, जद्दोजहद चल रही है, उसको कन्फ्रंट करो, बैठ के बोलो, सोचो कहाँ तक सोच सकते हो, सोचो, मर तो नहीं जाओगे, मौत तो नहीं आ जाएगी, दो दिन खाना नहीं खाओगे, तीन दिन खाना नहीं खाओगे, भूख लगेगी, तुम्हारा बेसर इंस्टिंक्ट जो समझाया हुआ है, है ना, ट्राइपार्टाइट सोल के कॉन्सेप्ट में समझाया हुआ है, रैशनल, इमोशनल और बेसिक बेसर इंस्टिंक्ट जो तुम्हारे एनिमल इंस्टिंक्ट होते हैं वो कभी ना कभी हिट इन करेंगे। खाना खाओगे तो ऐसा नहीं होगा कि खाना नहीं खाओगे, बिना खाने के बैठे हुए हो, है ना। बच्चों की अगर आवाज़ आपको आ रही होगी तो माफ़ी चाहते हैं, हम कुछ नहीं कर सकते, ठीक है, अगले बगल में बच्चे तंग करने वाले, है ना। तो अपने गिल्ट और, और कॉन्फ्लिक्ट्स को, कॉन्फ्लिक्ट्स को रिजॉल्व करो, कन्फ्रंट करो, क्या है तुम्हारे इनर कॉन्फ्लिक्ट, क्या गिल्ट्स हैं तुम्हारे, को बैठ के खोलो, पढ़ते खोलो। One of the conflicts involves a dissociation of one's true identity. ठीक है, एक, एक क्या होता है, तुम्हारी ट्रू आइडेंटिटी होती है, परफेक्ट आइडेंटिटी होती है, उस आइडेंटिटी से दुनिया तुम्हें भटकाना शुरू कर देती है। तुम्हारी परफेक्ट आइडेंटिटी दुनिया भटका रही है, तुम्हें इधर उधर लेके जा रही है, तुम्हें इधर उधर नहीं जाना, तुम्हें वहीं पे रहना है, तुम्हें वहीं पे रहना है। जो तुम डिसोसिएट हो जाते हो उसको कन्फ्रंट करो कि मैं क्यों डिसोसिएट, मतलब अलग क्यों हो रहा हूं अपनी आइडेंटिटी टू आइडेंटिटी से, है ना। तो जो कॉन्फ्लिक्ट चलता रहता है उसको बैठ के समझो। The person not only has to resolve inner conflicts but also resolve conflicts with people who have associated with the identity, identity and cannot detach from it whatsoever. अब तुम्हारा जो एक, एक तुम समझ लो तुम्हारी जो लाइफ है, तुम्हारी आइडेंटिटी, उससे और भी लोग अटैच हो चुके हैं। ये तो ऐसा है, ये तो मजाक करता है, तो जोकर है, ये तो फियर डरता है, इसको तो कोई बुली नहीं कर सकता। लेकिन तुम अपने बुली के लिए कॉलेज स्कूल में खड़े हो गए, तो बुली क्यों करता है भाई, क्राइम है, पता नहीं है, तो तुम्हें गाली बकने लगेगा, वो तुम्हारे साथ कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट करने की कोशिश करेगा, क्योंकि वो तुम्हारे एक आइडेंटिटी से अटैच कर चुका है, एसोसिएट कर चुका है, जुड़ चुका है। अब वो इंसान तुम्हारी आइडेंटिटी से नहीं हट सकता, वो इंसान अपने को तुम्हारी आइडेंटिटी से डिसोसिएट नहीं कर सकता, अलग नहीं कर सकता। और वहां आ जाता है तुम्हारा एक कॉन्फ्लिक्ट विद दैट पर्सन, झगड़ा, कलेश आ जाता है उस इंसान के साथ। होता नहीं है घर में तुम क्या करो, मेरे साथ हुआ, मैं एक एंटरप्रेन्योरियल जर्नी पे निकला, मेरे घर वाले अगेंस्ट हो गए मेरे, क्यों, किस लिए? इंजीनियर, डॉक्टर, लॉयर, इससे बाहर नहीं। नौकरी, सरकारी नौकरी बेस्ट, अंगूठा बेस्ट, और सब अंगूठा छाप, और सब अंगूठा छाप। ये करना है जो हम बोल रहे हैं। क्यों ऐसे कर लेगा भाई तू? ग्यारहवीं बारहवीं में साइंस पढ़ो, क्या पढ़ना है? आर्ट्स पढ़ना है, क्या आर्ट्स पढ़ोगे, कॉमर्स पढ़ोगे? क्यों साइंस क्यों पढ़ना है? आर्ट्स पढ़ो, यूपीएससी निकालो, सरकारी अफसर बनो, सलाम ठोकेंगे तुम्हें तो, सलाम तो दो दिन ठोकेंगे ठोकेंगे, हमें सलामी ठोकेगी। इज्जत किसकी होगी? कुर्सी की इज्जत है भाई, कोई समझता ही नहीं है इज्जत किसकी है, कुर्सी की इज्जत है। तुम्हारी मौत होगी दूसरे दिन, चुटकी नहीं बचती हमारी, तो मौत होगी दूसरे दिन तुम्हारी, रिप्लेस कर देंगे, दूसरा कोई बैठा है तुम्हारी कुर्सी के ऊपर। अब बताओ किसकी इज्जत है, तुम्हारी या कुर्सी की? एक कुर्सी के लिए लड़ रहे हो और फिर बैठे ऐसे लोगों के नीचे हो जो लोग पढ़े लिखे नहीं है। इन शॉर्ट समझ रहे हो ये चीज चल रही है, ये तुम्हारी आइडेंटिटी के साथ एसोसिएशन हो गया जिसको आप डिसोसिएट नहीं कर पा रहे हैं। उसके बाद इन्होंने कहा whatever one does one can not escape the system. Matrix से तुम एस्केप नहीं कर सकते। सिस्टम इज मैट्रिक्स, जो हमारा मॉडर्न एरा में बोलते हैं matrix, that controls your life and ultimately one's fate. For example, for example bank documents and form that one can not do anything. मतलब जो जो फॉर्म तुमसे भरवाए जा रहे हैं, एक तरीके से सिस्टम में फंस गए हो। बैंक गए, बैंक का खाता खोलना है, तुमको अपने ही पैसे निकलवाने के लिए फॉर्म भरना है, अरे भैया तुमको अपने ही पैसे दिखाने के लिए प्रूफ करना है कि ये तुम हो, ठीक है, जरूरी है प्रूफ करना। उसके बाद तुम्हें दस लोगों को, दस ऑर्गेनाइजेशंस को प्रूफ करना है कि तुम हो। मेरा पैसा, मेरी मेहनत की कमाई, मुझे ही प्रूफ करना पड़ रहा है कि मैं कौन हूँ। अरे दिखा तो दिया कार्ड पे मेरी फोटो है, मैं खुद आया हूँ स्वयं अपने चरण लेके बैंक में थप्पा लगाने, लेकिन फिर भी मेरे पीछे पड़े हुए हैं भाई लोग कि नहीं नहीं हम तो नहीं देंगे, पहले प्रूफ करो तुम हो, पहले प्रूफ करो तुम हो, पहले ई के वाई सी कराओ, पहले वो के वाई सी कराओ, पहले ये ई, ई साइन करवाओ। Franz Kafka कह रहे हैं इसके बारे में, जिन्होंने आगे इन्होंने इसके ऊपर बात करी, ब्यूरोक्रेसी, ब्यूरोक्रेटिक रूल इसको बोला जाता है, अथॉरिटेरियन कंट्रोल। अथॉरिटेरियन तुम्हारा आ गया पूरी तरीके से एंटी डेमोक्रेटिक रूल। नहीं भाई कुछ नहीं चलेगा, पॉलिटिकल पार्टी या पॉलिटिकल पावर पूरी तरीके से कंट्रोल कर रही है तुम्हें, तो वो गया अथॉरिटेरियन रूल। इसके ऊपर उन्होंने बात करी, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, इनकी एग्जिस्टेंशियल philosophy को यहाँ पे भी थोड़ा इस्तेमाल में लाएंगे। बट यहाँ पे क्या करते थे, काफ्का ने एंटी एंटी सेमिटिज्म देखना शुरू कर लिया। एंटी सेमिटिज्म मतलब जूस के अगेंस्ट उन्होंने देखना शुरू कर लिया था कि भाई एंटी सेमिटिज्म शुरू हो चुका है, ठीक है। और ऐसे मूवमेंट्स शुरू होने लग गए इनके वर्क प्लेस में भी। तो यहाँ पे ये workers accident, accident insurance institute में काम करते थे, जो कि था किंगडम ऑफ बोहेमिया में, उस वक्त मेरे को जगह याद नहीं आ रही थी। तो यहाँ पे क्या था कि उन्होंने विटनेस करना शुरू कर लिया था एंटी सेमिटिज्म, तो एक मूवमेंट बनना शुरू हो गया, अथॉरिटेरियन मूवमेंट बनना शुरू हो गया। भाई निकालो जूस को, हटाओ जूस को, भगाओ। तो वो पैलेस्टीन भी जाना चाहते थे, पैलेस्टीन में जाके रहना, पैलेस्टीन या कहाँ जाके रहना चाहते थे। उन्होंने सोचा था आखिरी वक्त ट्यूबरकुलोसिस जब उनको बता दिया गया था कुछ टाइम वहां पे मैं रह लूंगा जब तक काट सकता हूँ। फिर उन्होंने कहा, बात करी, इन्होंने वार्तालाप किया कॉम्प्लेक्स इंस्टीट्यूशंस के ऊपर।
Bureaucratic systems that are very complex to understand and difficult to navigate, है ना। बड़ा अजीब ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम है। मैं यहाँ पे तुम्हें एग्जांपल दूंगा, जैसे रिसेंटली मैं एक प्राइवेट लिमिटेड फर्म खोल रहा था, तो उसमें इनकॉर्पोरेशन के लिए जो सर्विसेज थी इतना तंग किया है भाई, इतना तंग किया है, मतलब जो काम पंद्रह दिन में होना था पांच महीने से उसको टंगा रखा है। नोटरी के ऊपर जाओ, उसके ऊपर जाओ, ये प्रूफ करो, सेल्फ अटेस्ट करो, ई साइन करो, डीएससी सिग्नेचर्स करो, प-, पता नहीं क्या क्या पोर्टल्स पे जा जाके क्या क्या काम करवाएं, इतना लंबा काम क्या है ये, क्या बोल सकते हो तुम इसको? ये एक ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम है which is very difficult to understand. फिर एक काम तुम खत्म करोगे, निकलोगे वहां से, वो काम खत्म करके वापस घूम के वही काम शुरू हो जाएगा तुम्हारा, फिर कुछ ना कुछ आ जाएगी परेशानी। अपना ही पैसा, जो मैंने बोला, अपना ही पैसा निकालने में तुम्हें दिक्कत हो रही है, है ना। उसके बाद था एब्जर्डिटी। अब face arbitrary rules, illogical procedures and obstacles that make any attempt at progress और अंडरस्टैंडिंग सीम्स फ्यूटाइल। तुमको अजीब रूल्स फेस करने पड़ेंगे भाई, रूल है करना है सर, आपको फॉलो करना है, रूल है ये। इलॉजिकल प्रोसीजर्स हैं, जैसे मैंने तुम्हें एग्जांपल्स दिए, तुम्हें पता होगा क-, हर किसी ने कभी ना कभी अपनी जिंदगी में फेस करी होगी परेशानियां इन सबसे रिलेटेड, पॉलिटिकल सिस्टम से रिलेटेड या तुम्हारे ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम, बैंकिंग सिस्टम से रिलेटेड, कोई भी स्कूल एजुकेशनल सिस्टम से रिलेटेड परेशानियां तुमने फेस करी होगी। बहुत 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 डिफिकल्ट सिचुएशंस होती हैं ये, ये दिक्कत है। हाँ, मैं जिस यूनिवर्सिटी से पास आउट होकर निकला हूँ, जब तक आई कार्ड था घुसने देते थे, आई कार्ड नहीं है नहीं जा सकते। अरे भाई मैं ही हूँ, क्या कर लूंगा मैं अंदर जाके? नहीं बस नहीं जा सकते, स्टूडेंट नहीं रहे अब तुम, नहीं रहे, यहीं से पढ़ के निकला हूं भाई मैं, नहीं रहे क्या होता है? ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम, ब्यूरोक्रेसी ने बना रखा है, वाइस चांसलर ने रूल्स लगा रखे हैं, इलॉजिकल। और तुम कितनी मेहनत कर लो, कितने उसको अंडरस्टैंड और समझने की कोशिश कर लो, बेकार, वो रद्द ही जाने वाला है, इन वेन, बर्बाद ही जाने वाला है। इसके बाद ये हो गया एब्जर्डिटी, वेरी एब्जर्ड, जहां तुम पढ़ रहे हो वहीं तुम्हें घुसने नहीं दिया जा रहा, एब्जर्ड। फिर आता है तुम्हारा आइसोलेशन और एलियनेशन, जो कि ऊपर बात करी थी, जो अथॉरिटेरियन कंट्रोल में होता है। People are not able to connect due to bureaucratic barriers that they create, thinking they have a system और ऑर्डर, है ना। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि भाई तुम कभी बैंक ऑफिशियल से दोस्ती नहीं कर सकते, बैंकर बैंकर ही रहेगा, बैंकर बैंकर ही रहेगा। किसी ऑफिस में जाओ, क-, अब एक यूनिवर्सिटी का एग्जांपल, डीन और एचओडी अपने को समझते पता नहीं भाई कहाँ की तोप है, भले ही सिफारिशों से लग के वहां लगे हैं यूनिवर्सिटी में, क्योंकि सरकारी यूनिवर्सिटी है, लेकिन अकड़ इतनी भाई, बाहर खड़े रहो, जब हम बुलाएंगे अंदर, बड़ा अंदर समोसे चल रहे हैं, अंदर चाय चल रही है, लेकिन नहीं हम नहीं बुलाएंगे भाई अंदर, हमारी अकड़ है, हमारी हेकड़ी है। क्यों? क्योंकि ब्यूरोक्रेटिक एक, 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 एक सिस्टम दे दिया गया है।
लेकिन असली में ऐसा होता नहीं है। कभी ना कभी ये ऑर्डर, ये सिस्टम नीचे आता है। अगर तुम लोगों ने मूवी देखी है कि यू नो किस तरीके से कह सकते हो तुम, कैप्टिव कैप्टिव स्टेट करके एक मूवी थी जिसमें एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल्स आके पूरे ह्यूमैनिटी को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, लेकिन आ, असली में वो कंट्रोल में नहीं होता, अंदर ही अंदर उनके खिलाफ अंडरग्राउंड चल रहा होता है, उनके खिलाफ अंडरग्राउंड ही साजिश साज, साजिश रच रही होती है कि निकालो इनको, एलियंस को बाहर निकालो, खत्म करो। ऐसे ही होता है। लोग आते हैं, काफका आए, नीचे आए, शोपेनहावर आए, एल्बर्ट कामू आए, जॉन पॉल साख्त आए, विक्टर फ्रैंकल आए, मार्टिन हाइडेगर आए, इतने फिलोसफर्स हैं, नाम नहीं ले सकते, माइकल फोको आए। तो ये सब फिलोसफर्स हैं, आए, काम किया अपना। ये हैं जो लड़ रहे हैं इन सिस्टम्स के अगेंस्ट। मार्टिन हाइडेगर तो ऐसे सिस्टम का पार्ट बन गए थे बीच में, लेकिन ठीक है। लास्टली डी ह्यूमनाइजेशन, ह्यूमैनिटी खत्म हो जाती है। भाई हम इनका इलाज नहीं कर सकते जब तक पुलिस वेरिफिकेशन नहीं होगा। अरे मर रहा है वो, कौन सी पुलिस वेरिफिकेशन की बात कर रहा है भाई तू डॉक्टर? नहीं नहीं भाई हमारे ऊपर केस हो जाएगा। अरे केस होगा बाद में, केस में तू मर थोड़ी जाएगा, केस ही तो होगा, कर तो ले इलाज, वो तो बच जाएगा इंसान, भले वो क्रिमिनल हो, कुछ हो, जो हो, उस इलाज तो कर, इंसान तो है। डी ह्यूमनाइज हो जाते हैं लोग। तो ये इन्होंने कहा, काफका ने, है ना, बहुत जोश में आ गए थे हम, क्योंकि हम भी फेस कर चुके हैं, इसलिए अंदर से ये फिलॉसफी निकली। फाइनली ये सब कह के बेचारे ट्यूबरकुलोसिस का शिकार, ट्यूबरकुलोसिस का 1924 में इनका देहांत हो गया, खत्म हो गए काफका, बट अपना काम छोड़ गए, थैंक्स टू मैक्स ब्रॉड, है ना। इन्होंने इनका काम हमको छोड़ तो नहीं रहे, इन्होंने इनका काम रिलीज कर दिया मेहनत करके। ऐसे दोस्त भी होने बहुत ज़रूरी है, ऐसे दोस्त होते हैं कुछ एक दो दोस्त जो आपको समझते हैं, आपको समझने की कोशिश करते हैं, उसकी वजह से आज हम पढ़ पा रहे हैं जो हम काफका जी को, काफका बाबा को हम पढ़ पा रहे हैं, ठीक है ना। ये लेक्चर सही लगाओ तो नीचे एक लाइक तो ज़रूर छोड़ना, डिस्क्रिप्शन चेक करते रहो, कोर्स के ऊपर काम चल रहा है, पेड कोर्स जो है आने वाला है बहुत जल्द, कुछ बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, राइट, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है वो कोर्स। दूसरी चीज़ ये है कि नीचे लेक्चर सजेशन छोड़ो कमेंट्स में जाके, वो जो लेक्चर सजेशन तुम छोड़ोगे, जिस लेक्चर पे सबसे ज़्यादा लाइक्स होंगे, मतलब जिस सजेशन पे सबसे ज़्यादा लाइक्स होंगे वो हम लेक्चर बनाएंगे, ठीक है। मैं आजकल ऐसे थम्स अप करने लग गया हूँ क्योंकि ऐसे करने में यू नो मेहनत लगती है, ये हमने किसी से सीखा है। तब तक के लिए मिलते हैं किसी अगले लेक्चर में। लेक्चर सजेशन नीचे जाके कमेंट्स में छोड़ो भैया जो मैंने बोला, और बेस्ट सबसे ज़्यादा लाइक वाला उसके ऊपर हम बनाएंगे, डिस्क्रिप्शन चेक करते रहें। तब तक के लिए निकलते हैं, तुम भी निकलिए, तो आप भी निकलिए, चलिए भाई कट लो।